Hi friends, welcome to my channel Super Trader Lakshya. यहाँ पे बात करूँगा किस तरीके से आप ओवर ट्रेडिंग को कंट्रोल कर सकते हैं। अगर मैं कहूँ कि मेरी सबसे बड़ी जो मिस्टेक मैं करता आया हूँ हमेशा से, वो ओवर ट्रेडिंग थी। और ओवर ट्रेडिंग कई बार लोग समझ नहीं पाते कि वो कर रहे हैं। तो पहली चीज़ ये है कि ओवर ट्रेडिंग क्या है, शॉर्ट में समझाऊंगा, फिर उसका सोल्यूशन दूंगा, किस तरीके से मैं इसको टैकल करता हूँ और करने की लगातार कंटिन्यूस इंप्रूवमेंट कर रहा हूँ, कोशिश करता रहता हूँ। तो पहली चीज़ है ओवर ट्रेडिंग क्या है। आपको लगा कि यार हज़ार रुपये का प्रॉफिट बन गया मार्केट में, अब आपका ग्रीड बोलता है यार थाउजेंड में क्या होगा, दो हज़ार का ट्राई करते हैं। तो आपने अपने ग्रीड को डबल कर दिया, अपनी जो भी टारगेट्स हैं उनको डबल कर दिया। अब आप टू थाउजेंड के लिए एम करने लगे। अब टू थाउजेंड का एम अगर नहीं हो पा रहा है तो आप उसको बार बार ट्रेड कर रहे हैं, क्योंकि आपने थाउजेंड मान लो सुबह कमा भी लिया, अब वो थाउजेंड माइनस में आ गया। अब आप बोल रहे हो नहीं नहीं वापस थाउजेंड कर लेता हूँ, हो गया थाउजेंड, वापस से थाउजेंड रुपीज़ आपका प्रॉफिट हो गया। मतलब आपने मॉर्निंग में शुरुआत की, आपका हज़ार रुपये प्रॉफिट हुआ, थाउजेंड रुपीज़, फिर आप ज़ीरो पे आ गए, थोड़ा बहुत माइनस में आ गए, फिर दोबारा से आपने ट्रेड किया और फिर से आप प्लस में आ गए, आठ सौ नौ सौ रुपये आ गए, eight hundred nine hundred rupees, फिर से आप प्रॉफिट में आ गए। तीन बार आप ट्रेड ले चुके हैं, तीन बार बाय, तीन बार सेल, हो सकता है ज़्यादा भी किया हो आपने। अब थाउजेंड पे आने के बाद आप बोलेंगे यार वापस सब ठीक तो हो गया है, let me again try for two thousand rupees. फिर आप एक बार ट्राई करोगे, फिर आप नीचे आ जाओगे। अब नीचे आना बर्दाश्त नहीं होता यार, ऐसे कैसे हो गया, थाउजेंड रुपीज़ तो घर लेके जाऊंगा ही। अब फोर हंड्रेड रुपीज़ प्रॉफिट में आपका काम नहीं चलेगा, आप बोलोगे यार इतना तो ब्रोकरेज कट जाएगा, जेब में आएगा क्या, लेट मी ट्राई अगेन। अब फोर हंड्रेड से आप फिर से एम करोगे, हो सकता है आप थाउजेंड को पार कर जाओ और हो सकता है आप माइनस में चले जाओ। और यही जो सर्कल है ये बार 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 चलता रहता है, हर दिन चलता रहता है, हर महीने चलता रहता है, और इसी तरीके से आप ओवर ट्रेडिंग शुरू कर देते हो। अब यहाँ पे मैं पॉइंट करूँगा कि किस तरीके से आप इसको सॉल्व कर सकते हो, क्योंकि मैं कहता हूँ अगर ये प्रॉब्लम आप सॉल्व कर लोगे तो आपके टोटल ट्रेडिंग में जो होने वाली प्रॉब्लम्स हैं वो 50 टू 60 परसेंट सॉल्व हो जाती हैं, जो कि एक बहुत बड़ा नंबर है। मतलब आप जो पैसा कमाते थे, गवाते थे, कमाते थे, तो उसको आप 50 परसेंट रिड्यूस कर सकते हो। और बहुत सारी बिहेवियरल चीज़ें हैं, उन पर भी हम फोकस करेंगे। लेकिन अभी बात है सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ की, वो है ओवर ट्रेडिंग। अब ओवर ट्रेडिंग आप फिक्स कैसे कर सकते हो? सबसे पहली चीज़ है, आप मार्केट में आए हो तो पुराने बैगेज को लेके मत आओ। कल का लॉस, परसों का लॉस, पिछले दो साल का लॉस, ये बैगेज है, ये आपको आगे बढ़ने से रोकता है। जब आप हज़ार रुपये, मान लो आप वन लाख से ट्रेड कर रहे हो और आपने थाउजेंड रुपीज़ प्रॉफिट कमा लिया, जो कि वन परसेंट है, कोई बुरा नहीं है। अगर आप वन परसेंट डे टारगेट करते हो, साल भर में आप कम से कम टू हंड्रेड परसेंट कमा लोगे। लेकिन आपको वो वन परसेंट कम लगता है, लेकिन आप ओवरऑल बड़ा पिक्चर देखोगे तो आप देखोगे यार मैं two hundred percent, three hundred percent में भी कंपाउंडिंग करके कमा लूँगा। लेकिन वो पुराना अगर बैगेज रहा कि यार मेरा तो दो लाख का लॉस हुआ था, वन लाख से ट्रेडिंग कर रहा हूँ, पहले ये लॉस फटाफट रिकवर कर लूँ और फिर मैं शांति से ट्रेड करूँगा। मैं भी ऐसे ही सोचता था, फटाफट पुराना काम फटाफट निपटा दें जल्दी से। और ये जल्दी जो कहते हैं ना, जल्दी का काम शैतान का होता है। और यही चीज़ है यहाँ पे कि जब आप जल्दी जल्दी में रहोगे तो आप ना एथिक्स रखोगे, ना आप प्रिंसिपल रखोगे, ना आप लॉजिक्स रखोगे, ना आप डिसिप्लिन रखोगे, और यहीं पे गलती शुरू होती है। तो सबसे पहली चीज़ है, जब आप आते हैं मार्केट में किसी भी दिन, कल की सुबह है, कल मंडे है, जब आप आओगे पुराना सब कुछ भूल जाओ, सिर्फ लर्निंग रखो, बाकी लॉस हुआ, प्रॉफिट हुआ, क्या हुआ क्या नहीं हुआ, सब कुछ छोड़ के आओ, आप लेके मत चलो उसको। और जब आप फ्रेश शुरुआत करोगे तो एक और चीज़ बोलता हूँ, कोई टारगेट लेके मत चलो। टारगेट मतलब टारगेट होना चाहिए कि यार मैं फाइव परसेंट, टेन परसेंट बुक करूँगा प्रॉफिट, लेकिन ऐसा टारगेट नहीं होना चाहिए कि अरे मुझे कार खरीदनी है तो इस महीने कार खरीदने के लिए पैसे करने हैं। नहीं, ऐसे टारगेट मत रखो, मटीरियलिस्टिक टारगेट मत रखो। एक टारगेट रखो जो आपके ट्रेडिंग, अ, जो प्लान है और ट्रेडिंग जो स्ट्रैटेजी है उसके बेस्ड पे वो टारगेट होना चाहिए, ना कि आपकी नीड के बारे में कि मुझे घड़ी खरीदनी है, मुझे एप्पल फ़ोन खरीदना, मुझे एप्पल वॉच खरीदनी है, इस महीने मेरा बर्थडे आ रहा है, मुझे पार्टी देनी होगी, दस हज़ार रुपये खर्च होंगे, थोड़ा ट्रेड कर लेता हूँ और निकाल लेता हूँ। ऐसे टारगेट रखोगे तो आप फंस जाओगे, क्योंकि ये गलती करने पे मजबूर करेगा। तो पुराना बैगेज छोड़ के आओ और फ्रेश शुरुआत करो, यही सबसे बेटर तरीका है, क्योंकि रिवेंज कभी भी आपको पैसा नहीं कमवा सकता। रिवेंज आपका माइंड चोक कर देता है, वो बोलता है बस तुम्हें वसूलना है, कुछ भी करो पैसा वापस निकालना है, और ये आपको गलती करवाता है। तो आई होप ये पॉइंट बहुत क्लियर है। फिलहाल इस वीडियो में इस पॉइंट पे ही हम फोकस करेंगे। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों तक शेयर करिए। कई लोगों की 99% गलतियां यही है, ओवर ट्रेडिंग है, ठीक है। ओवर ट्रेडिंग ही सब कुछ है उनके लिए, क्योंकि ये दिन भर वही करते हैं। कई लोग पाँच पाँच दस दस ट्रेड लेते हैं, बोलते हैं सर मैं ओवर ट्रेडिंग तो नहीं कर रहा हूँ, मैं स्कैल्पिंग कर रहा हूँ। नहीं, स्कैल्पिंग अगर आप ज़्यादा करने लगे तो ओवर ट्रेडिंग बन जाती है। और फिर वही जो भी मैंने बोला ना आपको, थाउजेंड रुपीज़ प्रॉफिट से फाइव हंड्रेड आएगा, माइनस में चला जाएगा, फिर आप सोचोगे इसको थाउजेंड कर दूं, फिर वो थोड़ा ऊपर चला जाएगा। आप अपने टारगेट भी बढ़ा रहे हो और अपना जो ट्रेड्स भी बढ़ा रहे हो, और ये आपको ओवर ट्रेडर बना देता है, जिससे आप एग्जॉस्ट हो जाते हो, और वो एग्जॉशन जो है आपको, अ, सोचने और समझने की क्षमता आपकी कम कर देता है, और इसलिए आपका लॉस होता है। तो ये वीडियो अगर अच्छा लगा तो इसको लाइक करिए, शेयर करिए, अपने दोस्तों तक ज़रूर पहुँचाइए। बहुत सारे ट्रेडर्स, हर ट्रेडर तक ये वीडियो पहुँचना चाहिए। ये पहली प्रॉब्लम है जो ट्रेडर की सबसे बड़ी प्रॉब्लम है, ओवर ट्रेडिंग, जिसके बारे में मैंने सोल्यूशन दिया है। इसके बारे में कुछ और पॉइंट्स हैं, अगले वीडियो में शेयर करूंगा। लेकिन इस वीडियो को आप बहुत शेयर करेंगे और ढेर सारा प्यार देंगे तभी वो मैं लेकर आऊँगा। तो लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए चैनल को, बेल आइकन दबा के रखिए, क्योंकि अगला वीडियो बहुत जल्दी आने वाला है। Thank you very much guys, see you soon.